अब एक्सपोजर यकीनन इतना तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि एक्सपोजर है वो डेंजरस होता है, किसी लेवल का भी एक्सपोजर हो वो डेंजरस है। क्यों डेंजरस होता है? ये जो चीज़ें हैं ना, ये माइटोसिस करती हैं, इसका मतलब आपके न्यू न्यू आपके जो सेल हैं उसको ब्रेक कर देती हैं ये चीज़ें। तो ये सेल्यूलर लेवल पे जाके इसका चेंज होता है, तो कई मरतबा जाके जेनेटिक एक काम बन जाता है, क्योंकि जब सेल ब्रेक और repair break repair break repair हो ना, तो फिर वो कैंसर वगैरह का सारा सिलसिला शुरू हो जाता है। तो इसका मतलब है कि अगर मुझे ये एक्सपोजर हुआ तो मुमकिन है कि इसका अफेक्ट मेरी औलाद को हो। तो ये एक बड़ी जेनेटिक सी चीज़ जब बढ़ जाती है, जैसे जापान में हुआ, जैसे चेरनोबल में हुआ कि जितने भी लोग हैं उनका अपना तो जितना भी अफेक्ट हुआ वो हुआ, लेकिन उसके बाद आने वाली नस्लों पे भी उसका अफेक्ट पड़ता रहता है। तो ये एक न्यूक्लियर एक्सपोजर में एक बहुत बड़ी बात यह है। तो अब उसको एक्सपोजर को इवेलुएट करना पड़ता है कि कितना एक्सपोजर जो है वो जायज़ है, जायज़ से बना दे के टॉलरेट कर सकते हैं, क्योंकि अब दुनिया रहते हैं ना यहाँ पे दुनिया, अब ये जहाँ पे मैं खड़ा हूँ, अगर आप कोई एक सेंसिटिव मीटर लेके आए यहाँ पे, गाइगर मीटर वगैरह उससे मेजर करें, तो यहाँ पे भी रेडियो एक्टिविटी है यकीनन, जहाँ भी ज़मीन है वहाँ रेडियो एक्टिविटी है। जो यूरेनियम 235, यूरेनियम 238 जो जितने भी कॉन्सेंट्रेशन है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये कुछ जगह ज़्यादा है, कुछ जगह कम है, लेकिन ये नहीं है कि कोई ऐसी जगह है जहाँ पे नहीं हो। मैं जहाँ रहता हूँ डेलावेयर में, वहाँ पे रेडॉन गैस निकलती है ज़मीन में से रेडियो एक्टिविटी की वजह से, वो रेडियो एक्टिव प्रोडक्ट है। वो रेडॉन गैस जो है वो बेसमेंट अगर है उसमें जमा हो जाती है, तो हमें हमेशा ये एक आ, क्या मेजरमेंट करते रहना पड़ता है हवा का, बेसमेंट की हवा का, कि वहाँ पे रेडॉन की कॉन्सेंट्रेशन कितनी है। इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन बाज़ ऐसे घर हैं जिसमें कोई वजह से या उसके ज़मीन में ज़्यादा है रेडॉन, या उसकी कंस्ट्रक्शन ऐसी है कि वेंटिलेट नहीं हो पाता, तो वहाँ पे जाके फिर उनको एक्स्ट्रा वेंटिलेशन करानी पड़ती है, पंप लगाना पड़ता है, पाइप लगाना पड़ते हैं, बच्चों को नीचे जाने नहीं देते कि उनको एक्सपोजर ज़्यादा ना हो जाए। तो हर जगह होता है, तो कुछ टॉलरेबल है, कुछ नहीं टॉलरेबल है। आप जहाज़ से सफ़र करते हैं, ये इतनी रेडियो एक्टिविटी तो आपको सूरज से मिल जाती है, तो वो सबको काउंट करना पड़ता है। जाके आप एक्सरे करवाएं या कि न्यूट्रॉन ट्रीटमेंट, न्यूट्रॉन ट्रीटमेंट इतना आम नहीं होता, लेकिन उसके भी एक्सपोजर सारा हो जाता है, तो वो सबको काउंट करना पड़ता है कि कितना अलाउ है, कितना अलाउ नहीं है। तो एक यूनिट चाहिए जिससे मेजर कर सके, हाँ जी इनकी इतनी इतना हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं बढ़े। तो उसको उसको लिए उसके लिए यूनिट इस्तेमाल करते हैं, वो जिसे कहते हैं रैड, the radiation dose.
जो पुराना यूनिट था उसको उसको हमने कन्वर्ट, तो उसमें सिर्फ Radiation बताते थे कितनी Radiation है, वो नहीं था कि कहाँ से आ रही है Radiation. अब हर Radiation तो न्यूट्रॉन की एनर्जी मुख्तलिफ हो सकती है ना, न्यूट्रॉन की एनर्जी कम है तो Radiation कम है, न्यूट्रॉन की एनर्जी ज़्यादा है तो उसकी Radiation ज़्यादा है, गामा रेज की Radiation दूसरी है, एक्स रेज की Radiation दूसरी है। तो इन सबको फिर वो उस source of radiation, quality of radiation जो है उसको समझाना पड़ता है। इसका मतलब एक फैक्टर है जो हर Radiation से एसोसिएटेड है, वो मल्टीप्लाई करें आपको रेड से तो आपको फिर मिलेगा रैम, जो बायोलॉजिकल डोज जो असली जो आपको जो जिससे आप काउंट करते हैं कि कितनी होनी चाहिए कितनी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, वो रैम या उसको एसआई यूनिट में सीवर्ट भी कहते हैं, एस वी। तो ये क्वालिफाइंग फैक्टर उसमें होता है कि कहाँ से आ रही है Radiation, वो जो रेड में नहीं होता, रेड में सिर्फ टोटल Radiation है, तो कहाँ से वो quality of radiation, quality factor जिसकी बात कर रहे थे ना, वो दो से लेके ग्यारह तक के होता है न्यूट्रॉन के लिए, है ना, और अल्फ़ा पार्टिकल की जो है वो बीस तक के वो फैक्टर चला जाता है, तो मल्टीप्लाई करता रहता है। अगर अल्फ़ा पार्टिकल बहुत एनर्जेटिक होते हैं ना तो उनको मल्टीप्लाई करना पड़ता है बीस से, रेड रेड को बीस से मल्टीप्लाई करेंगे तो अल्फ़ा पार्टिकल Radiation पूरी उसके अंदर आ जाएगी कि एक किलोग्राम बॉडी मास में कितनी Radiation हुई है, Radiation एब्जॉर्ब हुई है। अब उसकी लिमिट्स उन्होंने डिस्क्राइब किए, पूरे को तो ज़रूरत नहीं है, बीच वाले उसको देखें, जो M P D maximum permissible dose जो दिखाई है ना बीच के अंदर, वो पूरी बॉडी में 1250 मिली रैम, मिली रैम, इसकी यूनिट का ख्याल रखें जब अभी देखेंगे चेरनोबल वालों के साथ क्या हुआ था, मिली रैम पर क्वार्टर यानी तीन महीने के अंदर। एक्सट्रीमिटीज़ हाथ पैर वगैरह जो बाहर होते हैं ये अठारह हज़ार सात सौ पचास मिली रैम पर क्वार्टर, स्किन सात हज़ार पाँच सौ, फीटस जो है बच्चा जो है छोटा सा वो पाँच सौ मिली रैम से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, और ख़ास तौर पे अगर कोई प्रेग्नेंट औरत हो तो उसको Exposure जो है बहुत ही कम से कम तर होना चाहिए। तो ये उनकी मैक्सिमम पॉसिबल डोज है। अभी इतनी डोज तो हमें बहुत सारी जगह से मिल जाती हैं। ये देखें रेडॉन के तो मैंने आपको कहानी सुनाई, ये अमेरिका की कहानी है ऊपर वाली, नीचे वाली पाकिस्तान की कहानी है, और जगह जगह से फ़र्क होता है कि इस जगह ये है, अमेरिका में भी इतना बड़ा मुल्क है ना, तो ईस्ट कोस्ट पे कुछ और होगा, मिड वेस्ट में कुछ और होगा, वेस्ट कोस्ट पे कुछ और होगा, तो वो सब ज्योग्राफी पे डिपेंड करता है। तो ये अब आप अगर कोई न्यूक्लियर मेडिसिन लें उस किस्म के अगर ज़रूरत हो, कोई वो उतना नहीं होते। कॉस्मिक से मुराद सूरज से जो आ रही हैं वो तो आ ही रही हैं, थोड़ी बहुत तो उसमें कॉस्मिक रेस तो पहुंच जाती है यहाँ पे, फॉर्चुनेटली सारी नहीं पहुंचती, थोड़ी पहुंचती हैं। वो हम जब बात करेंगे एयर क्वालिटी इंडेक्स की तो उसमें इसमें बात करेंगे इस सिलसिले में। टेरेस्ट्रियल का मतलब जो ज़मीन से जो निकल के आती हैं रेडिएशंस, उसमें थोड़ा सा वो है, एक्सरेज हैं और कुछ भी चीज़ें हैं। अब अगर अब आपको दिखाऊंगा फ्लाइट करें ना तो उसमें भी काफ़ी सारी Exposure हो जाता है। तो जो एवरेज जो है वो 360 मिली रैम पर ईयर, मतलब आम एवरेज जो इतना Exposure हो ही जाता है। अब उसको आप कंपेयर करें जो हमने एमपीडी देखी थी ना, तो वो जितना भी मिनिमम है उससे बहुत कम है।
जो मैक्स सॉरी जितना भी मैक्सिमम है उससे बहुत कम है। तो ये अगर यही यहाँ तक के हाथ बात रहे तो आसानी से चलती रहेगी ये बात। पाकिस्तान में उससे थोड़ा सा कम है, एवरेज पंजाब के लिए सिर्फ मैंने देखा था 280 मिली रैम। अभी किसी और जगह जाएंगे, मुमकिन है डेरा डेरा इस्माइल ख़ान में थोड़े बहुत यूरेनियम की वो कानें हैं मौजूद, तो वहाँ पे शायद थोड़े से ज़्यादा हो या उसके आसपास के इलाकों में थोड़ी सी ज़्यादा हो, लेकिन पंजाब में ऑन एन एवरेज ये है 280 मिली रैम। सो ये it's very under the maximum permissible dose जो है एमपीडी। ये अगर एक एक फ़्लाइट लें, uh, ये कोस्ट टू कोस्ट का मतलब एक को ढाई हज़ार मील की फ़्लाइट अगर लें तो उसका थ्री मिली रैम ऊपर जाएंगे ना, ऊपर जैसे जाते हैं एटमॉस्फेयर से ऊपर तो वो एटमॉस्फेयर का कवर ख़त्म हो जाता है, तो जितनी सूरज में से जितनी भी Radiation आती हैं, कॉस्मिक Radiation जितनी आती हैं, वो सारी हमको बॉडी में एब्जॉर्ब होती हैं। इस वजह से जो लोग एज ए फ़्लाइट अटेंडेंट काम करते हैं ना, हर फ्लाइट में उनको थ्री मिली रैम, तो अगर उन्होंने दस फ़्लाइट की तो थर्टी मिली रैम यहीं हो गई, सौ फ़्लाइट की तो तीन सौ मिली रैम हो गई इसमें, और अगर एक दो चीज़ें और मिला लें तो कभी कभी उनकी जो टोटल Exposure है वो ज़्यादा हो जाते हैं। और ये सब क्यूमुलेटिव होता है, ये नहीं कि एक मरतबा हो गया तो बस फिर साल के एंड में बराबर करके छोड़ दिया, दूसरा हिसाब शुरू, ये फिर जमा होती रहती हैं सारी चीज़ें। रेडियोग्राफ अगर आपने एक्सरे करवाया तो उसमें कितना पचा पंद्रह से पच्चीस तक के, और ये सारी चीज़ें जो कैट स्कैन में बहुत ज़्यादा तीन हज़ार से लेके छः हज़ार milli rem, this is a very big number, right. So लोग बड़ी आसानी से कहते हैं वैसे कैट स्कैन करवा लें। कैट स्कैन कराना इतनी एक तो महंगा है, दूसरा Exposure इतना ज़्यादा है कि शायद Exposure से ज़्यादा नुकसान हो जाए कैट स्कैन के, तो बहुत ही सोच समझ के कैट स्कैन कराना पड़ता है। अब ये देखें Exposure चेरनोबल वालों के साथ क्या हुआ था, वो आपने जितना देखा था तीन साढ़े तीन सौ का अमेरिका में, दो सौ अस्सी का पाकिस्तान के अंदर। ये जो एक सौ चौंतीस वहाँ पे जो लोग उस वक्त काम कर रहे थे उन्हें eighty thousand to one point six million milli rem. और इसकी भी कहानी ये है कि उनके पास जो गाइगर काउंटर जो मीटर थे ना, वो एक हद तक के मीटर कर, मेजर कर सकते थे, उसके बाद नहीं, वो सारे पीक पे हुए हुए थे सारे गाइगर काउंटर। फिर उन्होंने एक बाहर से आर्मी वालों से एक स्पेशल गाइगर काउंटर मंगवाया और उसके बाद जा जा के उन्होंने मेजर किया तो उनको कुछ पता चला कि कितनी ज़्यादा Exposure है इनको। ये नंबर देखें, अट्ठाईस आदमी तो वहीं वहीं के वहीं मर गए। उसके बाद जितने लोगों को जेनेटिक प्रॉब्लम हुआ है और उनकी जो ख़ानदानों के ऊपर जितने भी इफेक्ट पड़ा है वो अलग से है। तो इतना ज़्यादा Exposure जिसके <laughs> जो शुरू में मेजर ही नहीं कर सकते थे, बाद में उन्होंने मेजर किया। तो ये ये चीज़ें फुकुशिमा भी हुई, काफ़ी बड़ा Exposure लोगों के साथ हुआ।
और काफ़ी उनके ऊपर अफेक्ट भी पड़ा। वो जो मरे हैं सुनामी से, वो उनमें जो मिल गए हैं, ये जो रेडिएशन से मरे हैं, उनका अभी कोई सेपरेशन पता नहीं कि कितने किससे मरे हैं। तो वो ये जो ये जो एलिमेंट है ना न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का, जो danger to human health, not health, human life, that is something that is immeasurable. अब आप इंसान की ज़िंदगी को uh, कैसे मेजर कर है, फार्मूला जो इकोनॉमिस्ट मेजर करते हैं वो एक फार्मूला है कि इतनी है, मतलब अस्सी लाख डॉलर जो है एक अमेरिका में एक वैल्यू है एक इंसान की ज़िंदगी की। अगर प्रॉफिट उससे दस गुना ज़्यादा है तो ठीक है, एक आध मर जाए तो कोई बात नहीं। अब उससे पूछें जिसका वो बेटा हो या इसकी बेटी हो, जिसका माँ बाप हो, तो उसको तो अस्सी लाख से तो बहुत ज़्यादा उसकी वैल्यू है। तो ये एक बहुत ही सब्जेक्टिव चीज़ हो जाती है, जिस वजह से इसका इकोनॉमिक इवैल्यूएशन करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इस वजह से ये जो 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 फैक्टर है ना, जो रिस्क फैक्टर, ये बहुत बड़ा फैक्टर होता है और इतना वेरिएबल है और इतना कॉम्प्लिकेटेड है कि अगर इसको सही से इवैल्यूएट किया जाए तो कोई न्यूक्लियर पावर प्लांट फीजिबल ही नहीं होता। अब उसका अंदाज़ा लगा लें, लेकिन बनते हैं, जैसे मैंने आपको बताया चाइना में छः बन रहे हैं, क्योंकि फिर पॉलिटिकल सोशल प्रायोरिटीज़ दूसरी हो जाती हैं, उसकी वजह से उनका स्ट्रेस ज़्यादा हो जाता है, फिर जितने मर्जी प्लांट लगा लें।